Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study gloss पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 21 मई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़ें, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। तो आप निरंतर अपने गोल को अचीव करने के लिए लगातार मेहनत करते रहिए। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new CEO of Indigo Airlines? Indigo Airlines के नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पीटर एल्बर्ट्स बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर है। इससे पहले इंडिगो के जो सीईओ है ये थे रोनोजॉय दत्ता और ये 30 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं और इनकी जगह जो नए सीईओ है ये कौन बन गए हैं? पीटर एल्बर्ट्स बन गए हैं। चलिए इंडिगो एयरलाइंस की बात करें। IndiGo is an airline company of India. ये इंडिया की एयरलाइन कंपनी है और ये इसकी जो स्थापना है ये 2005 के अंदर हुई थी। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा के अंदर है और इसके जो चेयरमैन है वेंकट रमनी सुमंत्रन है और सीएफओ कौन है? गौरव नेगी है। और अब नए जो सीईओ है ये कौन बन गए हैं? पीटर एल्बर्ट्स बन गए हैं। सीईओ ऑफ टॉप 5 कंपनीज को चलिए हम रिवाइज कर लेते हैं। करंट सीईओ ऑफ मेटा, तो मेटा के सीईओ है मार्क जुकरबर्ग और अमेजॉन के सीईओ है एंडी जैसी, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ है सत्य नडेला, अल्फाबेट के सीईओ है सुंदर पिचाई और टेस्ला के जो सीईओ है ये है Elon Musk. Second number question है, which Indian has been awarded the British honorary award commander of the order of the British Empire 2022? किस भारतीय को ब्रिटिश मानद पुरस्कार commander of the order of the British Empire 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये जो अवार्ड है ये अजय पिरामल को दिया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इस अवार्ड के बारे में हम डिटेल से बात करें तो पिरामिल समूह के अध्यक्ष अजय पिरामिल को महामहिम द क्वीन द्वारा मानद commander of the order of the British Empire से सम्मानित किया गया है और उन्हें यूके इंडिया सीईओ फोरम के भारत सह अध्यक्ष के रूप में यूके भारत व्यापार संबंधों के लिए सेवाओं के लिए ये जो पुरस्कार है ये इन्हें दिया गया है। 2016 से भारत यूके सीईओ फोरम के सह अध्यक्ष के रूप में अधिक से अधिक आर्थिक सहयोग के माध्यम से दोनों देशों के बीच मजबूत द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने में मदद करने का प्रयास इन्होंने किया है। और ये जो अवार्ड है, अवार्ड के बारे में हम बात करें तो ये कम डिग्री की एक प्रमुख राष्ट्रीय भूमिका, उपलब्धि या समुदाय की सेवा के माध्यम से क्षेत्रीय मामलों में एक विशिष्ट अग्रणी भूमिका या गतिविधि के अपने क्षेत्र में एक अत्यधिक प्रतिष्ठित अनुभव योगदान के लिए ये दिया जाता है। और ये जो पुरस्कार है ये 1917 के अंदर किंग जॉर्ज वी के द्वारा ये स्थापित किया गया था। और इस बार का जो अवार्ड है ये किसे दिया गया है? अजय पिरामल को दिया गया है। चलिए अवार्ड की बात हो रही है तो टॉप फाइव अवार्ड्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। Who has become the first African to win the Pritzker Prize 2022? तो ये किसे मिला है? फ्रांसीसी कैरे को मिला है। Which cricketer has been honoured with the prestigious sports icon 2022 award by the government of Maldives? तो ये मिला है सुरेश रैना को। To be conferred with 31st GD Birla Award for outstanding work in scientific research, तो ये मिला है नारायण प्रधान को। Which Indian Maharatna company has been awarded India's most trusted public sector company? तो ये कौन सी बनी है? कॉल इंडिया लिमिटेड बनी है। Which state Sathyamangalam Tiger Reserve has been awarded the prestigious TX2 award for 2022 for doubling the population of orchards? जो बाघों की संख्या है ये दुगना करने के मामले में जो सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड है TX2 award, ये मिला है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को और ये कहाँ पर है? तमिलनाडु के अंदर सिचुएटेड है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, in the history of the Indian Premier League the player of which team have the highest partnership for the first wicket? Indian Premier League के इतिहास में पहले विकेट के लिए सबसे बड़ी साझेदारी किस टीम के खिलाड़ियों के बीच में हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हुई है क्विंटन डी कॉक और केएल राहुल के बीच में हुई है। डी इसका करेक्ट आंसर है, ये लखनऊ सुपर जॉइंट्स के खिलाड़ी है। डिटेल से बात करें तो लखनऊ सुपर जॉइंट्स के क्विंटन डी कॉक और केएल राहुल ने इंडियन प्रीमियर लीग के इतिहास में पहले विकेट के लिए सबसे बड़ी साझेदारी की है और आईपीएल में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर की ओपनिंग पार्टनरशिप की हो और क्विंटन डी कॉक ने कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ 70 गेंदों में 140 रनों की पारी खेली, जबकि केएल राहुल ने नाबाद अड़सठ रनों की पारी खेलकर 20 ओवरों में 210 रन की साझेदारी के साथ में एक नया आईपीएल रिकॉर्ड इन दोनों ने बनाया है और ये टूर्नामेंट की दूसरी सबसे बड़ी अपराजित साझेदारी और किसी भी विकेट के लिए तीसरी सबसे बड़ी साझेदारी है। जॉनी बेयरस्टो और डेविड वार्नर ने इंडियन प्रीमियर लीग में सर्वश्रेष्ठ ओपनिंग साझेदारी का रिकॉर्ड बनाया जब उन्होंने 2019 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाफ सनराइज हैदराबाद के लिए एक रनों का योगदान दिया। फोर नंबर क्वेश्चन है who has been appointed as non working president by Gram Unnati? Gram Unnati ने किसे गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ये सुनील अरोरा को किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। और इनको 36 सालों से अधिक का अनुभव है और ये एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है। इससे पहले ये जो है सूचना और प्रसारण जो मंत्रालय है, कौशल विकास और उद्यमिता जो मंत्रालय है, इसके सचिव के रूप में भी ये काम कर चुके हैं। चलिए ग्राम उन्नति के बारे में हम बात करें कि ये क्या है। तो ग्राम उन्नति एक सामाजिक उद्यम है जो किसानों को मूल्य प्राप्ति, कृषि उत्पादकता बढ़ाने और खेती की लागत कम करके उनकी शुद्ध आय बढ़ाने में मदद करता है। और ग्राम उन्नति कृषि प्रोसेसर, बैंक, कृषि इनपुट निर्माताओं, अनुसंधान संस्थान और अन्य को भौतिक और तकनीकी बुनियादी ढांचे के साथ प्रदान करता है, जिनकी उन्हें किसानों तक पहुँचने और उनकी सेवा करने की आवश्यकता होती है। चलिए टॉप फाइव नेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। Re chairman of agriculture cost and prices commission, तो ये कौन बने हैं? विजय पॉल शर्मा बने हैं। New chairman of anti terrorism committee of society. चलिए टॉप फाइव नेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। Re chairman of agriculture cost and price commission, तो ये कौन बने हैं? विजय पॉल शर्मा बने हैं। New chairman of anti terrorism committee of security council, तो ये है T S Tirumurti. New director general of national mission for clean Ganga who has become G Ashok Kumar बने हैं। New steel secretary of India, तो ये बने हैं Sanjay Kumar Singh. New president of Indian council of historical research, तो ये बने हैं रघुवेंद्र तंवर। फाइव नंबर क्वेश्चन है, who has written the novel a place called home? A place called home नामक जो उपन्यास है ये किसने लिखा है? तो ये लिखा है प्रीति शिनॉय ने। ए इसका करेक्ट आंसर है। बेस्ट सेलिंग लेखिका Preeti Shenoy a place called home नामक एक नया उपन्यास प्रकाशित करने के लिए ये तैयार है, जो कर्नाटक के सकलेशपुर में एक कॉफी एस्टेट में एक कहानी है जिसके मूल में एक मजबूत महिला नायक है। जो नया उपन्यास है ये रहस्य, परिवार और खुद को खोजने के बारे में है। हार्पर कॉलिंस पब्लिशर्स इंडिया के द्वारा ये जो प्रकाशित ये जो नॉवेल है ये जून 2022 के अंदर ये रिलीज होने वाली है। प्रीति शिनॉय ने लगभग 15 उपन्यास लिखे हैं, जिसमें कौन-कौन से हैं? The magic mindset, when love come calling, wake up life is calling, life is what you make it, the rule breakers और ए हंड्रेड लिटिल फ्लेम्स शामिल है। उनकी रचनाओं का कोई भारतीय भाषाओं और तुर्की में भी अनुवाद किया गया है। चलिए टॉप बुक्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। The founders the story of PayPal जो बुक है ये जिम्मी सोनी ने लिखी है। The millennial Yogi book Deepam Chatterjee के द्वारा लिखी गई है। A nation to protect book Priyam Gandhi Modi की है। Flight of a labouring child Mithilesh Tiwari की बुक है।
The great tag game Aniruddha Suri के द्वारा लिखी गई है। ए हिस्ट्री ऑफ़ श्री निकेतन ये उमादास गुप्ता के द्वारा लिखी गई है। A little boy of India ये रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है। इंडोमिटेबल जो बुक है ये अरुंधति भट्टाचार्य के द्वारा लिखी गई है। ममता बियॉन्ड 2021 जो बुक है ये जयंत घोष के द्वारा लिखी गई है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है when is world AIDS vaccine day और HIV vaccine awareness day 2022 celebrated? विश्व एड्स वैक्सीन दिवस और एचआईवी वैक्सीन जागरूकता जो दिवस है ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 18 मई को। सी इसका करेक्ट आंसर है। विश्व एड्स वैक्सीन दिवस और एचआईवी वैक्सीन जो जागरूकता दिवस है इसके रूप में मनाया जाता है और ये जागरूकता पैदा करने और एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम जो एड्स की फुल फॉर्म है इसके बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए 18 मई को दुनिया भर में सालाना ये मनाया जाता है और इस दिन के पालन का नेतृत्व National Institute of Health, National Institute of Allergy, Infectious Disease संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा ये किया जाता है। रेड रिबन एड्स जागरूकता का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त प्रतीक है और विश्व एड्स वैक्सीन दिवस की संकल्पना 18 मई उन्नीस सौ सत्तानवे को मॉर्गन स्टेट यूनिवर्सिटी मैरीलैंड संयुक्त राज्य अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बिल क्लिंटन के भाषण से हुई थी और पहली बार विश्व एड्स वैक्सीन दिवस या एचआईवी वैक्सीन जागरूकता दिवस 18 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन की उन्नीस सौ सत्तानवे की घोषणा के स्मरणोत्सव के रूप में ये मनाया जाता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, who has chaired the fourth meeting of the National Startup Council? किसने राष्ट्रीय स्टार्टअप परिषद की चौथी बैठक की अध्यक्षता की है? तो ये पीयूष गोयल के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। वाणिज्य और उद्योग, उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण और कपड़ा जो मंत्री है श्री पीयूष गोयल, इन्होंने नई दिल्ली के अंदर राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की चौथी बैठक की अध्यक्षता की है और मंत्री ने दर्शकों से कहा है कि सरकार स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास को बढ़ावा देना जारी रखेगी और इन्होंने एनएसएससी सदस्यों के प्रयासों की प्रशंसा की है और उन्हें टीयर टू और टीयर थ्री स्थानों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रोत्साहित किया, जहां वीसी वित्त पोषण दुर्लभ है। और परिषद ने स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा की, जैसे कि मूल प्रमोटर स्वामित्व की रक्षा करना, भारत में शामिल करना, भारत में सूचीबद्ध होना और नवाचार केंद्रों का निर्माण करना। सदस्यों ने राष्ट्रीय परामर्श कार्यक्रम, निवेशक स्टार्टअप मैच मेकिंग पोर्टल और इंक्यूबेटर क्षमता विकास कार्यक्रम जैसे कार्यक्रमों की प्रगति पर भी चर्चा की, जिन पर पिछले एनएसएससी सत्रों में चर्चा की गई थी। एट नंबर क्वेश्चन है who has become the new MD and CEO of Bharti Airtel Bharti Airtel के नए एमडी एंड सीईओ कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं गोपाल विट्ठल बन गए हैं। बीस का करेक्ट आंसर है। भारती एयरटेल बोर्ड ने गोपाल विट्ठल को 31 जनवरी 2028 को समाप्त होने वाली पाँच साल की अवधि के लिए प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में फिर से अपॉइंट किया है और पुनर्नियुक्ति उस दिन हुई जब टेलको ने मार्च तिमाही में 2007.8 करोड़ रुपए का समेकित शुद्ध लाभ पोस्ट किया, जो क्रमिक रूप से 141 परसेंट और वर्ष में एक परसेंट था। विश्लेषकों को लगभग 1970 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ प्राप्त हुआ है। भारत में कारोबार के लिए चौथी तिमाही के दौरान इसकी राजस्व वृद्धि 23 परसेंट रही, जबकि मोबाइल राजस्व में प्रति उपयोगकर्ता औसत राजस्व में 21 परसेंट की वृद्धि हुई, जिसका नेतृत्व वर्ष के दौरान टैरिफ संशोधन के स्वस्थ प्रवाह और मज़बूत 4G ग्राहक परिवर्तन के कारण हुआ। चलिए top five MD and CEO को हम रिवाइज कर लेते हैं। MD and CEO of Shivalik चलिए top five MD and CEO को हम रिवाइज कर लेते हैं। New MD and CEO of Shivalik Small Finance Bank तो ये अंशुल स्वामी बने हैं। New MD and CEO of Colgate Palmolive Limited तो ये प्रभा नरसिम्हन बनी है। New MD and CEO of country's largest car maker company Maruti Suzuki India तो ये बने हैं Hisashi Takeuchi. New MD and CEO of Industrial Development Bank of India तो ये है Rakesh Sharma. MD and CEO of Bajaj Allianz General Insurance तो ये है Tapan Singhel. Nine number question है who has presided over the meeting of foreign ministers of BRICS nine number question है who has presided over the meeting of foreign ministers of BRICS countries BRICS देशों ने विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो ये की है चाइना के द्वारा की गई है ए इसका करेक्ट आंसर है। चीन ने ब्रिक्स देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की है और इस बैठक में पाँच ब्रिक्स देशों कौन कौन से? ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के विदेश मंत्री शामिल होंगे। और भारत की तरफ़ से इस बैठक के अंदर भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर अध्यक्षता करेंगे। और इस बैठक का जो उद्देश्य है, ये अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रीय मुद्दों पर ब्रिक्स भागीदारों के साथ समन्वय बढ़ाना है। चलिए ब्रिक्स की हम बात करें। BRICS is a grouping of five countries and was earlier known as BRIC but change to BRICS when South Africa join in 2010 2010 के बाद में इसका नाम ब्रिक्स हो गया। इससे पहले इसका नाम ब्रिक था, फिर साउथ अफ्रीका इससे ज्वाइंट हो गया। अब इसके अंदर पाँच देश शामिल हो गए हैं। इसकी स्थापना 2006 के अंदर हुई थी।
जो पहला ब्रिक्स समिट है ये 2009 के अंदर हुआ था। इसका हेडक्वार्टर शंघाई के अंदर है और ब्रिक्स मेंबर कंट्रीज कौन कौन सी है? ब्राजील है, रशिया है, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है, जो 2010 के अंदर इसके अंदर शामिल हुआ था। When was the first conference of BRICS? तो ये जून 2009 के अंदर रशिया के अंदर हुई थी। टेन नंबर क्वेश्चन है, under whose chairmanship the central government has announce the formation of the cotton council of India. किसकी अध्यक्षता में केंद्र सरकार ने भारतीय कपास परिषद के गठन की घोषणा की है? तो ये अध्यक्षता करने वाले हैं सुरेश भाई कोटक। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्र सरकार ने प्रसिद्ध वयोवृद्ध कपास व्यक्ति सुरेश भाई कोटक की अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद के गठन की घोषणा की है और परिषद में भारतीय कपास निगम और कपास अनुसंधान संस्थान के साथ कपड़ा, कृषि, वाणिज्य और वित्त मंत्रालयों का प्रतिनिधित्व होगा। चलिए कॉटन इंडस्ट्री इन इंडिया की बात करें तो सूती धागे और कपड़े का निर्यात भारत के कुल कपड़ा और परिधान निर्यात का लगभग 23 परसेंट है और 2019-20 में भारत का जो कपास उत्पादन है ये 170 किलोग्राम के 36.04 मिलियन बेलस था और 2019-20 के दौरान जो सूती धागे, सूती कपड़े, सूती कपड़े और हथकरघा उत्पादों का निर्यात 10.01 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है। चलिए 20 मई के जो एमसीक्यू है जल्दी से हम इन्हें रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था, पंद्रहवें विश्व वानिकी कांग्रेस 2022 की जो अध्यक्षता है ये किस देश ने की है? तो ये की थी साउथ कोरिया के द्वारा। 20 का करेक्ट आंसर है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जो नए अध्यक्ष है ये कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा एस एस मुंदड़ा बने हैं। 20 का करेक्ट आंसर है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब सेलिब्रेट किया गया है? तो ये किया गया है 18 मई को। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, migration and development brief report 2022 के अनुसार वर्ष 2021 में विदेशों से सबसे ज्यादा प्रेषित धन प्राप्त करने वाला जो देश है ये कौन सा बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इंडिया बन गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, रॉयल एनफील्ड के नए कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? तो जो रॉयल एनफील्ड है इसके न्यू एग्जीक्यूटिव जो ऑफिसर है ये कौन बन गए हैं? बी गोविंद राजन बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किसे अमेरिका की राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुना गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर कमल बावा को चुना गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, किस पर्वतारोही ने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट पर फतेह किया है? तो ये है कैंटन कूल। बीस का करेक्ट आंसर है।
एट नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश जर्मनी को पछाड़कर चौथा सबसे बड़ा वाहन बाज़ार बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर भी होगा इंडिया बन गया है, ए इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, कहाँ सुपोषित माँ अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत हुई है? तो ये राजस्थान के कोटा के अंदर हुई है, बीस का करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, किसने Wangari Maathai forest champion award 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कैमरून एक्टिविस्ट सेसिल नत जेपेट के द्वारा ये जीता गया है, बीस का करेक्ट आंसर है। और ये था कल का study gloss question. Ordnance manufacturing day 2022 कब सेलिब्रेट किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है 18 मार्च को ये सेलिब्रेट किया जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पे रहा है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। आप लोगों के लिए मैंने इंडेक्सेस का जो वीडियो है ये अलग से डाल दिया है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, लाइक कीजिए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज मिल जाती है, यहाँ जाकर आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.